हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको प्राचीन भारत से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराऊँगा जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं और इन क्वेश्चन से संबंधित वो सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको बताऊँगा जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, श्रेष्ठ या कुलीन। ठीक है, श्रेष्ठ या कुलीन जो होता है आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के समय लोग किसकी पूजा करते थे? इसका सही आंसर हो जाएगा पशुपति की। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति की पूजा करते थे। अगला क्वेश्चन है, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, चावल और दाल। चावल और दाल जो था वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जैन धर्म की स्थापना किसने किया था? भारत में जैन धर्म की स्थापना किसने किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, महावीर। महावीर ने जैन धर्म की स्थापना किया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से चिकित्सा के क्षेत्र में किसने काम किया है? निम्न में से चिकित्सा के क्षेत्र में किसने काम किया है? इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर हो जाएगा सुश्रुत जो हैं, सुश्रुत ये जो हैं चिकित्सा के क्षेत्र में काम किए हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्य कौन सी व्यवसाय करते थे? ऋग्वैदिक आर्य जो थे वो कौन सी व्यवसाय करते थे? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका पशुपालन। ऋग्वैदिक आर्य जो थे वो पशुपालन का व्यवसाय करते थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कर्मकांडों पर कौन सा वेद आधारित है? कर्मकांडों पर कौन सा वेद आधारित है? इसका सही आंसर हो जाएगा Yajurveda, option number B. Option number B का सही हो जाएगा। कर्मकांडों पर कौन सा वेद आधारित है? यजुर्वेद। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार की मृत्यु के बाद अशोक को राज्य प्राप्त करने में किसने सहायता किया था? बिंदुसार की मृत्यु के बाद अशोक को राज्य प्राप्त करने में किसने सहायता किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा Radha Gupta. Radha Gupta option number B आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में, प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना किस वेद में दी जाती है? किस वेद में दी जाती है? यहाँ ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ऋग्वेद। ऋग्वेद में दी जाती है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस धर्म से आचारंग सूत्र संबंधित है? किस धर्म से आचारंग सूत्र संबंधित है? इसका सही आंसर हो जाएगा जैन धर्म। ये जो है जैन धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने जूनागढ़ के पत्थर के शिलालेख का निर्माण कराया था? किसने जूनागढ़ के पत्थर के शिलालेख का निर्माण कराया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, रुद्रदामन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, राजा अशोक किस वंश का था? राजा अशोक जो है ये किस वंश का था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, राजा अशोक जो था ये मौर्य वंश का था। किस वंश का था? मौर्य वंश का था, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, इसमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के समय के लोगों को नहीं पता था? वैदिक काल के समय में लोगों को नहीं पता था। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तम्बाकू, ठीक है, तम्बाकू। अगला क्वेश्चन है, ललितगिरी जो प्रसिद्ध बौद्ध स्थान है वह किस राज्य में स्थित है? ये किस राज्य में स्थित है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, उड़ीसा, उड़ीसा राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक ग्रंथ जो है ये किस धर्म से संबंधित है? यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बौद्ध धर्म से संबंधित है। त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में कौन राजस्व वसूली का सर्वोच्च अधिकारी था? मौर्य काल में कौन राजस्व वसूली का जो है सर्वोच्च अधिकारी था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर संहर्ता। अगला क्वेश्चन है, धर्म महत्तम के बारे में अशोक का कौन सा शिलालेख है? यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सातवां शिलालेख। कौन सा शिलालेख? सातवां शिलालेख।
अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में कालिदास का नाम है? किस अभिलेख में जो है कालिदास का नाम है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ऐहोल अभिलेख। ऐहोल अभिलेख जो है इसमें कालिदास का नाम है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय साम्राज्य, प्रथम भारतीय साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कल्कि। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की प्रतिमा का निर्माण किसने करवाया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चामुंड राय। ठीक है, चामुंड राय। अगला क्वेश्चन है, रामायण एवं महाभारत की रचना किस अवधि में हुई थी? रामायण और महाभारत की रचना किस अवधि में हुई थी? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्य अवधि में। किस अवधि में? आर्य अवधि में। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत की का आयोजन किया गया था? ठीक है, था इसका सही आंसर हो जाएगा अशोक। अगला क्वेश्चन है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? आर्य जो है ये भारत में कहाँ से आए थे? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा दक्षिण एशिया से। कहाँ से आए थे? दक्षिण एशिया से, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों के अनुसार निम्नलिखित में से किस स्थान को कर मुक्त घोषित कर दिया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लुम्बिनी। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने किस शिलालेख में उल्लेख किया है कि हर इंसान मेरा बच्चा है? हर इंसान मेरा बच्चा है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, major rock edict, major rock edict. अगला क्वेश्चन है, कौन सा शासक एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के दौरान शरीर त्याग कर दिया था? कौन सा शासक एक सच्चे मुनि की तरह उपवास के दौरान शरीर त्याग कर दिया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? समुद्रगुप्त का जो है दरबारी कवि कौन था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, हरिसेन।
अगला क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान जिले में भूमि लेन देन का रिकॉर्ड कौन रखता था? गुप्त काल के दौरान जिले में भूमि का लेन देन का रिकॉर्ड कौन रखता था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, उस्तापाल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने किया था? निम्न में से हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, दयाराम साहनी। दयाराम साहनी ने जो है हड़प्पा की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट राजा ध्रुव ने किस राजा को पराजित किया था? किस राजा को पराजित किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, नागभट्ट प्रथम को पराजित किया था। अगला क्वेश्चन है, गंग वंश की राजधानी कहाँ थी? गंग वंश की राजधानी कहाँ थी? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी से बी सही हो जाएगा, कोलार। गंग वंश की राजधानी कोलार में थी। अगला क्वेश्चन है, पल्लव और चालुक्यों के बीच किस पल्लव शासक ने संघर्ष शुरू किया था? किस पल्लव शासक ने संघर्ष शुरू किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, महेंद्र वर्मन प्रथम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय मंदिर वास्तुकला का उद्गम स्थल किस स्थान को कहा जाता है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ए होल, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कैवल्य की अवधारणा का संबंध किस धर्म से है? कैवल्य की अवधारणा का संबंध किस धर्म से? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, जैन धर्म से। अगला क्वेश्चन है, कोणार्क का सूर्य मंदिर का स्थापना किसने किया था? कोणार्क के सूर्य मंदिर का स्थापना किसने किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नरसिंह देव प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है, किस राजवंश ने संगीत के प्रति अपने प्रेम को दर्शाने के लिए सिक्कों का उपयोग किया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, गुप्त राजवंश ने, याद रखिएगा।